कोरोना के कारण पिछले दो सालों से बंद प्रसिद्ध सोनपुर मेला का शुभारंभ हो गया है। उप मुख्यमंत्री सह पर्यटन मंत्री श्री तेजस्वी यादव ने पिछले दिनों मेले का उद्घाटन किया। मेला सात दिसंबर तक चलेगा। कहा जाता है कि एक जमाने में सोनपुर मेला जंगी हाथियों का सबसे बड़ा केंद्र हुआ करता था। यहाँ कभी मौर्य काल से लेकर अंग्रेज के शासन काल तक राजा महाराजा हाथी घोड़े खरीदने आया करते थे। अठारह सौ सत्तावन के गद्दर के नायक बाबू कुंवर सिंह भी यहाँ हाथियों की खरीदारी करने आया करते थे। सन 1803 में रॉबर्ट क्लाइव ने सोनपुर में घोड़े का बड़ा अस्तबल भी बनवाया था। वैसे मेले की शुरुआत सोनपुर स्थित हरिहरनाथ मंदिर में पूजा अर्चना से शुरू हुआ था। कहा जाता है कि ऐसी मान्यता है कि इस मंदिर का निर्माण स्वयं प्रभु श्री राम ने मिथिला नरेश के दरबार में आयोजित जगत जननी माता सीता के स्वयंवर में जाने के क्रम में किया था। गौरवशाली सांस्कृतिक परंपरा के साथ साथ कई धार्मिक व पौराणिक मान्यताएं भी हैं। पौराणिक मान्यताओं के अनुसार यह स्थल गजेंद्र मोक्ष स्थल के रूप में चर्चित है। कहा जाता है कि भगवान के दो भक्त हाथी और मगरमच्छ के रूप में धरती पर उत्पन्न हुए। कोड़ाहारा घाट पर जब गज पानी पीने आया तो उसे मगरमच्छ ने अपने मुंह में जकड़ लिया और दोनों में युद्ध प्रारंभ हो गया। कई दिनों तक युद्ध चला। जब हाथी कमजोर पड़ने लगा तो उसने भगवान विष्णु की प्रार्थना की। भगवान विष्णु ने कार्तिक पूर्णिमा के दिन आकर अपना सुदर्शन चक्र चलाकर दोनों के युद्ध को समाप्त कराया। इस स्थान पर दो जानवरों का युद्ध हुआ था। इस कारण यहाँ पशु की खरीदारी को शुभ माना जाता है। एशिया के सबसे बड़े पशु मेला के रूप में विख्यात सोनपुर मेला में एक छोटे पक्षी से लेकर हाथी तक की बिक्री होती थी। लेकिन वन्यजीव संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ बहत्तर लागू होने के बाद से मेला में हाथी तो होता है, मगर सिर्फ शोभा के लिए, उसकी बिक्री नहीं होती है। एक दौर में सोनपुर मेले में नौटंकी की मलिका गुलाब बाई का जलवा हुआ करता था, लेकिन हाल के सालों में मेला का स्वरूप नकारात्मक रूप से काफी बदला है। सोनपुर का थिएटर कभी कला का केंद्र था, अब मेला में थिएटर के नाम पर अश्लीलता परोसी जा रही है। ऐसे में इसकी साख गिरी है। कुल मिलाकर कहने का तात्पर्य ये है कि सोनपुर एक आम मेला नहीं है। ये भारतीय हिंदू या कहे तो सनातन संस्कृति का एक बहुमूल्य विरासत है। सौभाग्य से ये विरासत बिहार राज्य के पास है। सरकार को बदलते समय के साथ मेला के स्वरूप में सकारात्मक बदलाव लाकर इसको विश्व स्तर पर प्रचारित कराना चाहिए।
पुष्कर मेला हो या फिर कुंभ मेला के तर्ज पर सोनपुर मेला का ब्रांडिंग होना चाहिए। ये रोजगार के द्वार तो खोलेगा ही, साथ ही साथ बाहर से लोग हमारे यहाँ आएंगे, मिलेंगे, उनका हमारे प्रति और हमारा उनके प्रति नज़रिया भी बदलेगा। बाकी नमस्कार रहेगा। मैं आपका सुमंत कुमार।